कारेक्रम की इस श्रिंखला में आज हम आपके लिए प्रस्तूत कर रहे हैं हिंदी साहित्य के सुप्रसिध कवी सूरे कांत त्रिपाठी निराला की एक कविता ध्वनी मित्रो इस कविता में कवी वसंत रितू को माध्यम बना कर कहना चाता है कि वो कभी भी अपने जीवन में पराजित महसूस करना नहीं चाता ना कभी उदास रहना चाता है उसके जीवन में भी हर दिन वसंत रितु की तरह नवीनता रहेगी तो आईए सुनते हैं इस कविता की संगीत मैं प्रस्तुती अभी नहोगा मेरा अन अभी नहोगा मेरा अन अभी अभी ही तो आया है अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत अभी नहोगा मेरा अन अभी नहोगा मेरा अन्त हरे हरे ये पात डालिया कलिया को मलगा मैं ही अपना स्वप्न मिदुल कर धे रूंगा नित्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूश मनोहर जगा एक प्रत्यूश मनोहर पुश्प पुश्प से तंद्रा लस लाल सा खीच लूंगा में अपने नव जीवन का अमरित सहर्ष सीच दूंगा में द्वार दिखा दूंगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनन्त अभी नहोगा मेरा अन्त अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृतुल वसंत अभी नहोगा मेरा अन्त मित्रो इस कविता के गायन को सुनकर आपके मन में भी कुछ लिखने, गाने, गुन-गुनाने की भावना अवश्य जगी होगी तो क्योना आप भी एक छोटी सी प्यारी सी कोई कविता लिखें और उसे गायन और गुन-गुनाएं ध्वनी अभी आप सुन रहे थे हिंदी साहित्ते के सुप्रसिद्ध कवी सूरेकां ट्रिपाठी निराला की इस कविता की संगीत्मय प्रस्तुती विशे संयोजन रविंद्र कुमार, धोनियंकन बटिल्यंग लिंडु और शानु मुक्सीम, निर्मान सयोग, मयंग थपलियाल, धोनिसंपादन, निर्देशन तथा निर्मान, वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT नैदिल्ली